तो हेलो मेरे यारो, I am supreme के इस newepisode में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि वह स्वॉर्ड सेक्ट का बंदा कह रहा होता है, तुम क्या सोचते हो, तुमने अकेले ही चार ट्रेजर्स को ले लिया है और इसे लेकर तुम अब यहाँ पर बातों को घुमाकर बदल रहे हो। यदि तुमने यहाँ पर बाकी के तीन ट्रेजर्स को हमारे साथ साझा नहीं किया, बांटा नहीं, तो तुम मत ये सोचना कि यहाँ से तुम जिंदा वापस निकल पाओगे। और फिर उस बंदे को भी एहसास हो जाता है कि उसके कंधे के पीछे कोई छू रहा है और वह पीछे पलट कर देखता है उस डीमन की ओर। और हम देखते हैं उधर वह डीमन बड़े से मुंह को खोलकर उसे खाने को तैयार होता है और यह देखकर वह बंदा भी बहुत डर जाता है और बहुत ही जोर जोर से चीखे मार रहा होता है। और वह जो डीमन का ओरा होता है वह उस बंदे के बॉडी के अंदर जाने लगता है, मानो जैसे उसे कैप्चर कर कर अपने कंट्रोल में लेने वाला हो। और वह बहुत ही जोर जोर से चिल्ला रहा होता है। और हम देखते हैं यह सब कुछ देखकर लियन कह रहा होता है वह जिंदा होने वाला है, वह उसके बॉडी को कब्जा कर कर जिंदा हो जाएगा। और हम इधर देखते हैं वह बंदा अजीब सा गोश्त की तरह उसके हाथ पैर हिल रहे होते हैं और वह चिल्ला रहा होता है दर्द में अपने माथे को पकड़कर। और हम देखते हैं उसके आई में जो कि हलचल होने लगती है, उसके आंखें नीचे ऊपर दाएं बाएं हो रही होती हैं और फिर अचानक सेंटर में आकर उसकी आंखें सामने की ओर देखती हैं। इसका मतलब है उस डीमन ने इसे कंट्रोल कर लिया है। और हम देखते हैं उसके दोनों आंखें ब्लू कलर की चमक रही होती है और बहुत ही खतरनाक तरीके से वह डीमन सामने की ओर देख रहा होता है। और हम नीचे देखते हैं कि वह एक अजीब तरह के पोज में खड़ा होता है और हंस रहा होता है और कह रहा होता है हा हा क्या बात है। और हम देखते हैं इसके इस तरीके के रवैये को देखकर लियन घबरा जाता है और उसकी ओर एक अजीब तरह के गोल्डन लाइटनिंग जैसी चीज़ें को भेजते हुए कह रहा होता है, हम सभी को उसे मारने के लिए एक साथ मिलकर काम करना होगा, आगे बढ़ो एक साथ मिलकर, नहीं तो हम उसे नहीं रोक पाएंगे और हम सभी यहाँ पर मारे जाएंगे। और हम देखते हैं उस डीमन को जो कि वहाँ पे सामने अपने सामने इस तरह के, के गोल्डन चीज़ों को देखकर कह रहा होता है, यह तो गोल्डन लाइट की शील्ड है, आखिर यह मुझे क्यों रोक रही है, ओह ये तो बहुत ही बुरा है। और हम देखते हुए अपने हाथ को एक और करता है और कुछ झटका देता है एनर्जी का। और हम देखते हैं उसी के साथ जो लियन का जो बैरियर होता है उस डीमन को कैप्चर करने के लिए उसमें एक बड़ा सा होल बन जाता है उस गोल्डन सील में। और वह कह रहा होता है डीमन उस पर अटैक करते हुए कि मुझसे दूर हो जाओ। और ये देखकर तो लियन की हालत ख़राब हो जाती है और वह घबरा जाता है। और ड्रैगन बॉय भी घबराते हुए कहता है उसका शरीर उस पर कब्जा कर लिया गया है, उसने एक ही बार में इस शील्ड को तोड़ दिया, यह कैसे हो सकता है। और उसके साथी जो होते हैं वो और भी घबरा जाते हैं और बहुत ही तेज़ी से उस होल से बाहर निकलने के लिए भागने लगते हैं। और वे कह रहे होते हैं बस तुम सभी सारे ट्रेजर्स को रख सकते हो, हमें कोई परवाह नहीं है, बस हम यहाँ से जाते हैं। और दूसरा साथी कह रहा होता है भागते हुए मम्मी बचाओ। और हम तभी देखते हैं उन तक आवाज़ आती है रुक जाओ। और हम देखते हुए बंदे जैसे आगे बढ़ने वाले होते हैं वो वहीं रुक जाते हैं और पीछे पलट कर देखते हैं कांपते हुए। और बाकी सभी भी बंदे उसी डीमन की ओर घूम कर देखने लगते हैं, जहां हम देखते हैं वो डीमन ने अपने पंच से दूसरी ओर भी अटैक कर कर होल कर लिया होता है और वह उसी ओर उंगली कर कर उन्हें देख रहा होता है और हाँफ रहा होता है, थोड़ा सा मतलब सांस ले रहा होता है एक अजीब तरीके का।
जिस तरीके से गोश्त लेते हैं। और वह हंसते हुए कह रहा होता है कि तुम सभी वहीं पर रुक जाओ। और हम देखते हैं वहाँ पे जो ड्रैगन होता है वह कहता है कि लियन यह बहुत ही खतरनाक शैतान है, मैं नहीं जानता है कि इस शैतान की अभी शक्ति कितनी है, लेकिन अगर यह बहुत ही पावरफुल हुआ तो हम इसे नहीं रोक पाएंगे। इससे अच्छा होगा कि हमें यहाँ से तुरंत निकल कर भाग लेना चाहिए अगर हम इसे रोक ना पाएँ। लियन कहता है कि उसकी ओरा को देखकर लग रहा है वह केवल मार्शल किंग लेवल का है, लेकिन इसके बावजूद भी इसकी अविश्वसनीय शक्तियाँ हम पर दबाव डाल रही हैं, प्रेशर बना रही हैं कि हम इसे के साथ कुछ भी नहीं कर सकते हैं। और हम देखते हैं उसके जो उधर के बाकी दो साथी होते हैं उनमें से एक कह रहा होता है भाई युंग है तुम क्या कर रहे हो, हम दोनों तो एक ही सेक्ट से हैं, हम सात ग्रेट सेक्ट से मौजूद हैं, हमारे बीच में तो कोई भी ऐसा संबंध नहीं है जिसकी वजह से तुम हमें रोको, क्या तुम मेरे साथ इसी तरह के व्यवहार करने वाले हो अपने ब्रदर के साथ। और हम देखते हैं ये सुनकर यान कहता है क्या तुम लोग पागल हो यार, उसके शरीर पर कब्जा कर लिया गया, वह कहाँ से अब तुम्हारा ब्रदर नजर आ रहा है। और हम देखते हैं उस बंदे के पसीने छूटने लगते हैं और वह फिर कहता है तो फिर बिग ब्रदर आप हमारे जीवन को छोड़ दें, हाँ अच्छे हमारे संबंध रहे हैं जिस पर आपने बॉडी का कब्जा किया है, कृपया करके हमें जाने दे सीनियर, सीनियर हम पर दबाव ना डाले, इसका इस्तेमाल ना करें, हमारे पास तो कोई ट्रेजर भी नहीं है, हम दोनों को यहाँ से जाने दें और हमारे ब्रदर को भी। और हम देखते हैं ये सुनकर यान कह रहा होता है अरे बेवकूफ़ो, मेरा मतलब ये नहीं था कि वो तुम्हारा सीनियर है तो वह तुम्हें जाने देगा। और फिर हम देखते हैं कि जो वो गोस्ट होता है वो बहुत ही खामोशी के साथ आगे बढ़ रहा होता है और उसके अंदर से घर घर की आवाज़ निकल रही होती है जैसे गोस्ट करता है, और वह हंसने लगता है वह डीमन, और फिर उनकी ओर इशारा करते हुए कहता है कि तुम बहुत ज़्यादा ही शोर करते हो, तुम्हें आज यहाँ पर मरना होगा और वो भी बहुत तेज़ी से, और तो मैं तुम्हारे शरीर को मचोड़ कर यानी कि मोड़ कर ख़त्म कर दूंगा तुम्हें। और हम देखते हैं वह डीमन बहुत ही तेज़ी के साथ उस बंदे के कंधे पर पहुंच जाता है, चढ़ जाता है और अपने हाथों से उसके गर्दन को पकड़ लेता है और एक स्टैंस लेते हुए उसके गर्दन को कट से करके घुमा देता है। और हम देखते हैं उस बंदे का उसके शरीर से उसका गर्दन ही दूसरी ओर पलट चुका होता है, मतलब कि इसका खेल यहाँ पर इस डीमन में बहुत ही क्रूअल तरीके से ख़त्म कर दिया है। और ये देखकर लियन और यान कह रहे होते हैं अपने मन में, यह डीमन तो बहुत ही ज़्यादा स्पीड है यार, इसके पास तो काफ़ी खतरनाक फास्ट टेक्निक है। और हम देखते हैं उसके बाद फिर वह डीमन का दूसरा हाथ उसके कंट्रोल में नहीं रहता और वह अपने फेस को मारने लगता है और कहने लगता है कि तुम मेरे बॉडी से बाहर निकलो, कौन हो तुम, कौन हूँ मैं, आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, यहाँ से बाहर निकलो। और हम देखते हैं उसका जो बाकी का उधर दो साथी होता है उसका तो खेल खत्म है, दूसरा डर रहा होता है। और हम देखते हैं उस डीमन को जो कि अपने ही गर्दन को पकड़कर कट से नीचे की ओर मोड़ कर तोड़ देता है। और फिर हम देखते हैं वह फिर अपने गर्दन को सीधा करके सही कर लेता है, कहता है यह शरीर का मालिक तो बहुत ही दुर्बल है यार, बहुत ही कमज़ोर है और यह बॉडी भी। और हम फिर देखते हैं वह लियन की ओर देखकर कहता है तुम्हारी बॉडी तो अच्छी लग रही है, तुम्हारी बॉडी अच्छा है। फिर वह ड्रैगन बॉय की ओर भी करते हुए कहता है हाँ तुम्हारी बॉडी भी अच्छा है, तुम दोनों मेरे लिए एकदम परफेक्ट हो। और हम देखते हैं इधर ये सुनकर ड्रैगन की हालत ख़राब होती है और वह कहता है ब्रदर लियन हमें क्या करना चाहिए, अब इसकी बॉडी के या हमारे आदि होने वाला है, हमारे बॉडी पर कब्जा करना चाहता है, क्या हमें इसे तुरंत मार देना चाहिए। और हम देखते हैं लियन कहता है क्या तुम्हें लगता है कि हम इसे मार सकते हैं, जबकि जो इस टेम्पल का मालिक था उसने इस टेम्पल को केवल इस डीमन को यहाँ पर सप्रेस कर कर कैद करने के लिए बनाया था। मेरा सुझाव है कि हमें सभी ट्रेजर्स को वापस निकाल कर उस फॉर्मेशन को क्रिएट कर कर इसे यहीं सील करना होगा। और हम देखते हैं ये सुनकर एक बंदा कहता है ठीक है, अगर तुम यहाँ पर इस तरह की चीज़ों को करने वाले हो तो मैं तुम्हारा बिल्कुल साथ दूंगा। तुम यहाँ पर सेक्रीफाइस दोगे तो हम भी देंगे, हम सारे ट्रेजर्स को एक साथ निकाल कर उसे दे देते हैं, लेकिन तुम यहाँ पर उस फॉर्मेशन को क्या क्रिएट कर पाओगे? लियन कहता है कि हाँ, हालांकि वो जो फॉर्मेशन थी वह काफ़ी पावरफुल थी, मैं उसके बारे में उतना तो नहीं जानता हूँ, लेकिन मेरे पास भी कुछ पावरफुल फॉर्मेशन है जिसके मदद से हम इसे मिलकर एक साथ उस फॉर्मेशन के अंदर कैद कर सकते हैं। और हम देखते हुए सभी बंदे एक साथ चिल्ला कर कहते हैं गुड, तो हम तैयार होते हैं और इस डीमन को रोकते हैं, तब तक तुम उस फॉर्मेशन का सेटअप करो। और वह अपने मन में कह रहे होते हैं अगर लियन ने यह काम नहीं कर पाया तो हम तो सभी एक साथ निश्चित रूप से मारे जाएंगे, हम सभी को मिलकर मदद करनी होगी। और हम देखते हुआ जो ज़ॉम्बी बॉय होता है वह कहता है ब्लड गॉड की बैरियर। और देखते हैं यान अपनी पैसों वाले कॉइन्स को फेंकते हुए कहता है पैसा जमीन पर मौजूद है और डिवाइन इमोर्टल है। और हम देखते हैं जो धागे वाला यूज करता है वह बंदा कह रहा होता है हेवन के किंग सात अद्भुत रहस्यमय जेट की पावर ट्रेजर रिकॉर्ड। और हम देखते हैं इधर लियन अपने ट्राइपॉड को निकालकर वहां पर फॉर्मेशन को क्रिएट कर रहा होता है। ये देखकर वह डीमन कहता है ये तो वही है, यह तो वही ट्राइपॉड है। और हम देख हम देखते हैं उस डीमन की ओर उन सभी बंदों का वो सील अटैक आ रहा होता है उसे कैप्चर करने के लिए, लेकिन उसके अगले ही पल देखते हैं वो बंदा केवल अपने हाथों को फैलाता है और अपने ओहरे को रिलीज करता है, जिसकी वजह से उन सभी का जितना भी अटैक होता है वह सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाता है। और हम देखते हैं वह डीमन बहुत ही तेज़ी से लियन की ओर आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है वह ट्राइपॉड मेरा है, वह पवित्र और रिवर ट्राइपॉड है। और हम देखते हैं ये देखकर लियन भी हैरान होता है। और हम देखते हैं लियन की रक्षा करने के लिए ड्रैगन बॉय और जो स्टोन डीमन होता है वह सभी लियन के आगे आ जाते हैं। लियन पीछे से चिल्लाकर कर रहा होता है अभी के लिए तुम्हें सभी को सावधान रहना होगा, यह केवल एक मार्शल किंग लेवल का डीमन है, लेकिन इसके बावजूद भी इसकी जो ऑरा है, इसका जो प्रेजेंस है वह काफ़ी खतरनाक है। तुम सभी को मिलकर काम करना होगा जब तक मैं इस फॉर्मेशन को कंप्लीट नहीं कर देता हूँ। और हम देखते हुए सभी उस डीमन को मारने के लिए आगे बढ़ रहे होते हैं। और यहाँ ड्रैगन बॉय अपने हाथों में एनर्जी को लाते हुए कह रहा होता है कि जो ड्रैगन की धर्मा है वह शरीर है और जो ड्रैगन की चार दिशाएं हैं उस पर वह कब्जा करता है, डोमिनेट करता है। और हम देखते हैं इधर स्टोन डीमन को जो अपने हाथों को चलाकर कर रहा था हु हु हु। और हम इधर देखते हैं ये सब कुछ देखकर वह डीमन अपने आंखों को उनकी ओर ध्यान से देखता है खोलकर, और फिर बहुत ही तेजी से उन्हें मारने के लिए अपने औरे को हाथ में निकाल कर बढ़ने लगता है। और हम अगले पल में देखते हैं जहाँ पर वह डीमन और ड्रैगन बॉय और स्टोन डीमन के आर पार निकल चुका होता है। और उसके बाद हम देखते हैं कि ड्रैगन बॉय के मुंह से ब्लड निकलता है और डीमन का तो सर ही उड़ चुका होता है स्टोन डीमन का। और फिर हम देखते हैं और फिर हम देखते हैं वह जो डीमन होता है वह उन दोनों के आगे निकलकर बहुत ही कूल तरीके से खड़ा होता है और ड्रैगन बॉय और स्टोन डीमन दोनों ही अपने ज़मीन पर पड़े हुए होते हैं। उन दोनों की भी हालत बहुत ही ज़्यादा बुरी होती है। और ड्रैगन बॉय अपने मन में कह रहा होता है जो ड्रैगन ब्रेथ है वह काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, मेरा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट अटैक था, मुझे उम्मीद है कि वह उसे कुछ ना कुछ तो चोट पहुंचाई होगी। और हम देखते हैं फिर वह ड्रैगन बॉय फिर देखकर काफ़ी हैरान हो जाता है, कहता है आखिरकार ये क्या है, इतनी खतरनाक बवाल चीज़। और हम देखते हैं इधर जो स्वॉर्ड सेक्ट का बंदा होता है उसके बॉडी पर उस डीमन ने कैप्चर करके उसके ऊपर के सारे मांस को ही गायब कर दिया होता है और वह हंस रहा होता है, हंसते हुए कह रहा होता है यह तो काफ़ी मनमोहक है, मेरे मन को भावने वाली चीज़ें हैं, यह सचमुच में बहुत ही दिलचस्प है, अब मुझे मज़ा आ रहा है। और हम देखते हैं उसके ऊपर की बॉडी तो कंकाल होती है, लेकिन नीचे की बॉडी उसकी मांस होती है, लेकिन ऊपर वाला बिल्कुल नहीं। और नीचे इस खतरनाक सीन को देखकर राइटर कहता है सच में यार नरक से मुझे नफरत है, ऐसी चीज़ों को देखकर वहाँ कौन जाएगा रहने के लिए, मैं इसे रिजेक्ट करता हूँ। और इसी सीन के साथ यहाँ पर यह एपिसोड खत्म होता है। So like subscribe comment like करना रिजेक्ट मत करना।